दोस्तों शुरू करते हैं एक्सरसाइज 6.6 से question number 10। Nazima is fly fishing in a stream. Nazima एक नहर के अंदर मछली पकड़ रही है। The tip of her fishing rod is 1.8 metre above the surface of the water. और जो ये टिप है, देखिए ये नजीमा है, यहाँ पे बैठी हुई है, ये फिश पकड़ने का ये इंस्ट्रूमेंट है, ये रॉड होती है यहाँ पे, और रॉड में यहाँ पे ऐसे ऐसे पुली होती है और आगे स्ट्रिंग होती है। तो ये जो टॉप है यहाँ पे, ये पानी के सरफेस से 1.8 मीटर ऊपर है। And the fly at the end of the string rest on the water six point three point six metre away and 2.4 metre from the point directly under the tip of the rod. और इसका जो किनारा है ना, बिल्कुल एंड पॉइंट है जो, जहाँ पे मछली को पकड़ने के लिए कुछ खाना वगैरह लगाया जाता है, ये जो चीज़ है, ये जो पॉइंट है, ये नजीमा से तो पूरा 3.6 मीटर दूरी पे है, और जो रॉड का टिप है उससे 2.4 मीटर दूरी पे है। आपको फिगर में दिख रहा होगा ये, ये इसका पॉइंट है, यहाँ से और यहाँ तक का डिस्टेंस 2.4 मीटर है, लेकिन इससे लेके यहाँ से और पूरा नजीमा तक ये डिस्टेंस 3.6 मीटर है। एज्यूमिंग दैट हर स्ट्रिंग, आप मान लीजिए कि जो उसकी स्ट्रिंग है इज टॉट, टॉट का मतलब वो बिल्कुल सीधी है, उसमें किसी भी तरह का झोल नहीं है, किसी भी तरह का उसमें लटकाव नहीं है, बिल्कुल स्ट्रेट है, वो टाइट है एकदम। How much string does she have out, तो आपको बताना है कि कितनी जो स्ट्रिंग है वो पानी से बाहर है। क्वेश्चन इसके आगे भी है, लेकिन आगे हम बाद में करेंगे, यहाँ तक का क्वेश्चन पहले कर लेते हैं। तो देखिए इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली मैंने यहाँ पे फिगर बनाई है। इस फिगर के अंदर ये जो ई है ये आपकी नजीमा की पोजीशन है, जहाँ पे नजीमा बैठी हुई है, और जो ए है ये इस रॉड का टॉप है, ये पॉइंट है ना, यहाँ से स्ट्रिंग जा रही है, और जो सी है ये इसका एंड पॉइंट है स्ट्रिंग का, और बी बी है इसका ए और बी जो है ये 1.8 मीटर है वर्टिकल डिस्टेंस जो है पानी के लेवल से इस रॉड के टिप तक का। क्वेश्चन में आपको बताना है कि अगर ये जो स्ट्रिंग है ये बिल्कुल सीधी है तो ये कितनी लंबी है, यानी पानी से ये कितनी बाहर है। पानी का लेवल तो यही है, ये पानी का लेवल है, ये आपके पानी का लेवल है और ये यहाँ से यहाँ तक इसकी लेंथ कितनी है, यानी पानी से बाहर कितना है। तो सबसे पहले हम अपना ये पार्ट करते हैं। देखिए फिगर आपको दिख रही होगी, आप समझ भी गए होंगे। इसमें जो चीज़ इसमें मेंशन करने की है उन्हें थोड़ा आपको मेंशन करना पड़ेगा। हम लेंगे triangle A B C. In right triangle A B C, A B C के अंदर ए सी जो है ये आपकी स्ट्रिंग है, ए सी इज स्ट्रिंग, और इसी की लेंथ आपको निकालनी है। तो पाइथागोरस थ्योरम का यूज करेंगे। By Pythagoras theorem, Pythagoras theorem कहती है कि राइट ट्रायंगल के अंदर सबसे बड़ी वाली जो साइड है, जो कि इसमें ए सी है आपकी, ए सी का स्क्वायर आपका हो जाएगा A B square plus B C square. इसमें वैल्यू पुट करते हैं, ए सी तो हमको निकालना ही है तो एज इट इज़ रखेंगे। ए बी की वैल्यू आपको पता है, पानी से लेके रॉड का जो टिप है उसकी वर्टिकल जो डिस्टेंस है बीच में, ये आपका ए बी है, ये 1.8 है, 1.8 का square plus B C, B C आपको गिवन है, फ्लाई से लेके और टिप के नीचे तक का डिस्टेंस ये बुक में गिवन है, ये आपका 2.4 मीटर है, तो इसे लेंगे हम 2.4, इसका square, A C square as it is रखेंगे। 1.8 का स्क्वायर करते हैं यानी 18 का स्क्वायर, तो 18 का स्क्वायर होता है आपका 324, और पॉइंट के बाद जब, जैसे कि आप स्क्वायर तो निकालना जानते हैं, जब 18 को 18 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 324 आएगा, और यहाँ पॉइंट है, यहाँ पॉइंट है, पॉइंट के बाद टोटल हो गए आपके दो नंबर, तो पीछे से दो नंबर छोड़ के आप पॉइंट लगाएंगे तो ये 3.24 हो गया, प्लस 2.4 का स्क्वायर यानी 24 को 24 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा आपका 576, और यहाँ भी पॉइंट के बाद एक नंबर, पॉइंट के बाद एक नंबर, टोटल दो नंबर हो गए, तो आंसर में पीछे से दो नंबर छोड़ के आप पॉइंट लगाएंगे, ये हो गया 5.76। अब इन्हें प्लस करते हैं, A C square is equal to, इन्हें आप प्लस करेंगे तो ये आपका 9.00 आएगा। 9.00 का मतलब है 9। अब ए सी की वैल्यू निकालेंगे तो ये जो आपका 9 आया है इसका अंडर रूट निकालना पड़ेगा, क्योंकि जब इधर स्क्वायर होता है तो वो इधर जाके आपका स्क्वायर रूट बन जाता है, और 9 का स्क्वायर रूट होता है 3, तो थ्री आ गया आपका, और एसी की लेंथ थ्री आ गई, और ये लेंथ आपकी मीटर में है तो ये थ्री मीटर। तो फर्स्ट पार्ट जो है आपका उसका आंसर आ गया। इसे ऐसे लिखेंगे आप, therefore length of string she have out is equal to three metre, यानी जितनी स्ट्रिंग बाहर है पानी के उसकी लंबाई थ्री मीटर है। यहां तक आपका फर्स्ट पार्ट है। इसके आगे पार्ट होता है आपका शुरू सेकंड पार्ट। देखिए सेकंड पार्ट में क्या बताया है, if she pulls in the string at the rate of five centimetre per second. अब देखिए जब ये मछली पकड़ रही है तो यहाँ पे एक चकली होती है, इससे ये खींचती है इसको, और ये स्ट्रिंग है ये इसकी तरफ आती है, तो ऐसा ही कुछ हो रहा है इसमें भी। तो फाइव सेकंड पर सेकंड के हिसाब से ये इस स्ट्रिंग को खींच रही है अपनी तरफ। तो what will be the horizontal distance of the fly from her after twelve seconds. तो जब ये बारह सेकंड तक इस चकली को चला चला के और इस स्ट्रिंग को अपनी तरफ खींचती है, तो फिर ये जो फ्लाई है या जो इसका पॉइंट है एंड पॉइंट, ये और नजीमा से डिस्टेंस कितना रह जाएगा। देखिए इसे ऐसे समझते हैं, जैसे ये स्ट्रिंग है, अभी ये एसी के बराबर है, जब ये इसे खींचेगी तो ये अपनी तरफ आएगा ऐसे, इसका जो एंड पॉइंट है वो तो वाटर लेवल पे ही रहेगा ना, लेकिन ये स्ट्रिंग इसकी जो पुली होती है उसके अंदर खींच खींच के चली जाएगी। अब आप देख रहे होंगे ए पॉइंट के ऊपर यहाँ पे ए से आगे आगे जितना ये निकल गया ना, इतना इसने खींच लिया इसको बारह सेकंड में। हमने मान लिया कि बारह सेकंड में इसने इसे खींच लिया इतना। तो ये जो लेंथ है ना, ये लेंथ आपकी एसी से कम आएगी। तो पहले हमको ये लेंथ निकालनी है, ये लेंथ निकल जाएगी तो फिर ये आपका हाइपोटेन्यूज बन जाएगा, और इस पॉइंट को मैं मान लूँगा P। ये मान लेंगे कि बारह सेकंड बाद जब ये स्ट्रिंग खिंच जाएगी तो फिर P point पे इसकी जो फ्लाई वाला पॉइंट है वो यहाँ आ जाएगा। तो सबसे पहले ये निकालते हैं कि बारह सेकंड में एक्चुअली स्ट्रिंग वो कितना पुल कर लेती है। तो length of string Pulled in 12 seconds. देखिए एक सेकंड में वो खींच रही है 5 सेंटीमीटर पर सेकंड, इस तरह लिखेंगे 5 सेंटीमीटर पर सेकंड, और सेकंड्स है 12, 12 सेकंड तक वो खींचती गई, तो सेकंड से सेकंड कट गया और ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी सेंटीमीटर, सिक्सटी सेंटीमीटर उसने स्ट्रिंग को खींच लिया 12 सेकंड में। अब सारा क्वेश्चन क्योंकि मीटर में है तो आप अपने सेंटीमीटर को मीटर बना लीजिए। ये हो जाएगा 60 को 100 से डिवाइड कर दिया, 0 से 0 कट गया, नीचे एक 0 है तो आपके 6 में पीछे से एक अक्षर छोड़ के पॉइंट लग जाएगा, 0.6 मीटर। तो ये जो एक्स्ट्रा लेंथ आई है यहाँ से और यहाँ तक जो उसने पुल कर लिया वो 0.6 मीटर है। तो टोटल लेंथ थी इस स्ट्रिंग की 3 मीटर और 3 में से 0.6 मीटर उसने पुल कर लिया। तो अब जितनी लेंथ रह गई है जो आपको फिगर में भी दिख रही होगी ए से और पी तक, ये कितनी हो जाएगी इसे निकालते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग आपका जो ए पी है ये हो जाएगा ए सी माइनस, और ये जो लेंथ इसने पुल की है 0.6 मीटर, ए सी की लेंथ थी आपकी 3 माइनस 0.6 मीटर, 3 में से 0.6 को माइनस करेंगे तो ये आएगा आपका 2.4 मीटर। माइनस इसे इस तरह करेंगे आप, 3 में आगे पॉइंट लगा लेंगे, 0 कर लेंगे, डेसिमल के नीचे डेसिमल, इस तरफ 0 है, यहाँ 6 है, तो ये 10 हो गया, 10 में से 6 गया 4, डेसिमल का डेसिमल, यहाँ पे 2 रह गया, 2.4। तो एपी की लेंथ आपकी 2.4 है। अब एपी का यूज़ करके और अपने इस ट्रायंगल को यूज़ करके आप निकालेंगे पीबी, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, आपको पीबी मिल जाएगा और पीबी के अंदर आप बीडी जोड़ देंगे तो इस फ्लाई के पॉइंट से और नजीमा की सिटिंग पोजीशन के हॉरिजॉन्टल आपका डिस्टेंस निकल जाएगा, वही आपका आंसर होगा। चलिए अब हमको ट्रायंगल यूज करना है A B P. Now in triangle A B P, A B P के अंदर पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, by Pythagoras theorem A P, इसे मैं ज्वाइन कर लेता हूं।
ए पी का स्क्वायर हो जाएगा आपका A B square plus P B square. A P का स्क्वायर यानी कि ए पी आपने निकाला है 2.4, 2.4 का square is equal to A B का स्क्वायर, ए बी आपकी 1.8, 1.8 का स्क्वायर, और पी बी आपको पता नहीं है, पी बी ही तो आपको निकालना है। फर्दर सॉल्व करते हैं। देखिए 2.4 का स्क्वायर आप ऊपर निकाल चुके हैं, 2.4 का स्क्वायर होता है 5.76, तो 5.76 इज इक्वल टू 1.8 का स्क्वायर भी आप ऊपर निकाल चुके हैं 3.24, और P B as it is रख लीजिए। अब पी बी की वैल्यू निकालनी है तो पी बी को एक तरफ छोड़ दीजिए और नंबर्स को एक तरफ ले आइए, यानी 5.76 में से माइनस हो जाएगा 3.24, और माइनस होके पी बी स्क्वायर की वैल्यू आएगी, इन्हें माइनस करते हैं, 6 में से 4 गया 2, 7 में से 2 गया 5, फिर पॉइंट आ गया, फिर 5 में से 3 गया 2, 2.52, ये आपके पी बी स्क्वायर की वैल्यू है, लेकिन आपको पी बी निकालना है। इसके बाद मैं यहाँ कर देता हूँ इसे ऐसे करके लिख लेते हैं, पी बी को मैं लेफ्ट साइड में रख लेता हूँ, पी बी स्क्वायर हो जाएगा मेरा 2.52। अब पी बी की वैल्यू निकालनी है तो इसका स्क्वायर हटाना पड़ेगा, और स्क्वायर हटेगा तो दूसरी तरफ आपका स्क्वायर रूट लग जाएगा 2.52, और 2.52 एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है क्योंकि इसके पीछे 2 है, जिसके पीछे 2 होता है वो आपका नंबर परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता, तो फैक्टराइजेशन मेथड से तो ये हो नहीं सकता। आप निकालेंगे इसे डिवीज़न मेथड से, तो डिवीज़न मेथड से इसका स्क्वायर रूट निकालते हैं 2.52। डिवीज़न का रूल ये होता है कि पॉइंट से इधर आपको पेयर इस तरह बनाते हैं, पॉइंट के बाद फिर इधर दो दो नंबर का पेयर, अगर यहाँ भी दो होते तो दो का एक पेयर बनता। अब ऐसा नंबर लेंगे जो यहाँ पे और यहाँ पे आपका सेम हो और ये आ जाए या इससे छोटा आ जाए, तो वन वन ज़ार वन, माइनस करेंगे तो वन आ गया, पॉइंट का पॉइंट आ गया और पूरा पेयर उतरेगा ऊपर से, ये 52 पूरा उतर गया। इसके बाद डिवीज़न का रूल होता है कि जो यहाँ पे आता है आपका, इसमें इसी को जोड़ देते हैं, यानी कि वंस में वंस को जोड़ देते हैं। अगर यहाँ पे 21 होता तो 21 में 1 जोड़ देते, लेकिन यहाँ सिर्फ 1 है ना, तो वंस प्लेस पे 1 ही है, तो 1 में 1 को प्लस करके ये आपका 2 आ गया।
अब यहाँ पे और यहाँ पे आपको सेम नंबर लेना है ताकि उनको मल्टीप्लाई करके या तो ये आ जाए या इससे छोटा आ जाए, इससे बड़ा नहीं आना चाहिए। और क्योंकि यहाँ पे पॉइंट आ चुका है तो यहाँ पॉइंट लगा लेंगे। तो अगर मैं इसको फोर पे फोर पे 98 हो जाएगा, 96, फाइव पे ट्राई करता हूँ। अगर यहाँ फाइव ले लेता हूँ तो 25 हो जाएगा और 25 को 5 से मल्टीप्लाई करना होगा, ये आ जाएगा आपका 125। इसे माइनस करते हैं तो यहाँ पे सेवन आ गया और यहाँ फोर में से टू गया तो टू आ गया। और फिर से वो स्टेप, यहाँ तो कुछ नहीं है तो अपनी तरफ से ज़ीरो ऐड कर लेते हैं, जैसे हम डिवाइड में ज़ीरो लगा लेते हैं उसी तरह से वहाँ एक लगाते हैं, यहाँ एक पेयर लगाते हैं, तो ऊपर से ये दो ज़ीरो उतर के आ जाएंगे आपके। और यहाँ पे क्या होगा, मैंने बताया था वंस जुड़ जाता है, अगला नंबर बनने के लिए पिछले में वंस जुड़ जाता है। तो ये 25 है, 25 में 5 जुड़ जाएगा तो ये आपका 30 हो जाएगा। अब यहाँ पर और यहाँ पर एक नंबर लेना है ताकि मल्टीप्लाई होके उन दोनों का इससे कुछ छोटा या इतने के बराबर आ जाए। तो ये मेरा 2700 है और ये बन रहा है यहाँ पे 300, तो 9 पे 27 चला जाएगा, लेकिन 27 से ज़्यादा आ जाएगा अगर मैं यहाँ पे 9 लगाऊंगा तो। तो मैं इसे 8 से ट्राई करता हूँ, तो 308, 300 को 8 से मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री हंड्रेड एट ज़ार four six six twenty four, twenty four hundred sixty four आया ये, twenty four hundred sixty four. इसे माइनस करते हैं तो टेन में से फोर गया सिक्स, नाइन में से सिक्स गया थ्री, यहाँ सिक्स में से फोर गया टू, टू थ्री सिक्स आया। सॉरी यहाँ सिक्स, हाँ सिक्स में से फोर गया तो टू, तो टू थ्री सिक्स आ गया आपका। अब पॉइंट के बाद मैंने दो नंबर ले लिए हैं, आप पॉइंट के बाद कम से कम तीन नंबर तक इसको ज़रूर करें। तो एक पेयर और लगा लेता हूँ मैं यहाँ पे, तो इसे मैंने ज़ीरो कर लिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, 308 में 8 जोड़ देंगे, ये हो जाएगा आपका 316। और फिर यहाँ पर और यहाँ पर एक नंबर लेंगे, तो इस बार ट्राई करते हैं। ये आपका 23,000 है, ये आपका 3,000 है, तो थ्री एट ज़ार ट्वेंटी फोर होता है, वो तो बड़ा हो जाएगा, तो थ्री सेवन ज़ार मैं इसे एट पे ट्राई करता हूँ, एट पे नहीं जाएगा, एट पे बड़ा हो जाएगा, सेवन पे ट्राई करता हूँ, three one six seven, seven seven से forty nine, four, forty two, forty six, seven, eight nine ten eleven और सेवन थ्री से ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू। ये चला गया मेरा सेवन पे जा रहा है, सेवन पे इससे छोटा आ रहा है, ट्वेंटी टू वन सिक्सटी नाइन। बस इसके बाद आप ना करें, पॉइंट के बाद आप तीन नंबर तक कर लें, फिर पीछे के जो दो नंबर है ना वो आपके राउंड ऑफ हो जाते हैं, इतना काफ़ी है। तो यहाँ अगर इसको राउंड ऑफ करते हैं, पहले मैं पीबी की ये वैल्यू ले लेता हूँ one point five eighty seven, तो पीबी हो जाएगा वन पॉइंट फाइव और लास्ट के एट सेवन को मैं नाइन ज़ीरो बना लूँगा। नाइन ज़ीरो बना लेंगे तो खाली नाइन लिख लेंगे तो ओके है, क्योंकि पॉइंट के बाद अगर आपका नंबर है, वैल्यू होती है, उसके बाद कितने भी ज़ीरो लगा ले उसकी आपकी कोई वैल्यू नहीं होती। तो पीबी की लेंथ जो आ गई है ये आ गई आपकी वन पॉइंट फाइव नाइन। अब आपको लिखना है अपना फाइनल आंसर। देखिए आपको निकालना है पी से डी तक का डिस्टेंस। यहाँ पे इस बार यहाँ करते हैं क्वेश्चन को, यानी पीडी निकालना है आपको, और पीडी है आपका पीबी प्लस बीडी। तो PD is equal to PB की वैल्यू ये निकाल लिया आपने 1.59, और बीडी आपको फिगर में दिया हुआ है, ये यहाँ से यहाँ तक 1.2 है, ये बुक में दिया हुआ है 1.2 मीटर, इसमें 1.2 जोड़ देंगे, इसे प्लस कर देंगे, यही आपका आंसर होगा। तो इसे प्लस करते हैं, पीछे 9 है तो 9 ही रहेगा, फिर 5 और 2 7 हो गया, फिर आपका डेसिमल आ गया, फिर 1 और 1 2 आ गया, 2.79 मीटर। इसे अप्रॉक्स में लिख लेते हैं, अप्रॉक्स में इसलिए क्योंकि ये जो आपका स्क्वायर रूट आया है ये भी अप्रॉक्स में ही है। तो पीडी की लेंथ 2.79 मीटर आ गई, ये आपका आंसर है। इसको आप अपने लैंग्वेज फॉर्म में ज़रूर लिखें, ऐसे लिखेंगे, hence the horizontal distance of the fly from Nazima, Nazima से, ये नजीमा की पोजीशन है ना डी, और ये फ्लाई है, तो P D of the fly from Nazima आफ्टर 12 सेकेंड्स, 12 सेकेंड के बाद इज 2.79 मीटर। ये आपका आंसर। थोड़ा क्वेश्चन लेंथी है, थोड़ा सा ट्रिकी भी है, अच्छा क्वेश्चन है प्रैक्टिकली। तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ से लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.